हेलो बच्चो, क्या आप मुझे स्क्रीन पर देखकर बताऊगे कि आप किन चीजों को देख रहे हो? बिल्कुल सही, पहली चीज का नाम एपल है, दूसरी चीज का नाम चिय है, तीसरी चीज का नाम बुक है, और चोथी चीज का नाम डॉग है तो आप अपने चारों तरफ जितने भी चीज़े देखते हैं, उनके नाम होते हैं जीसे यहां पर एपल है, चीर है, डॉग है, और बुक है इनके नाम, नाउन कहलाते हैं आपकी चारों तरफ, जो भी चीज हो, उसका जो नाम है, वह क्या कहलाएगा? नाउन कहलाएगा तो आप देखें हमारे चारों तरफ बहुत सी चीजे हैं तो उनके नाम भी बहुत सारे हो जाएंगे तो इन सभी नामों को हम पांच भागों में बाटते हैं और इन पांच को ही नाउन के काइंड्स कहते हैं अब आप देखें अगली पिक्चर में क्या देख रहे हो बिल्कुल हम इसमें बहुत सारे एपल्स देख रहे हैं अगली पिक्चर को देखो बिल्कुल सही ये शेर्स हैं और अगली पिक्चर में बुक्स हैं और उसे अगली पिक्चर में परसंस हैं कुछ व्यक्ति खड़े हुए है अब आप दिखो एपल चाहे ग्रीन हो, रेड हो या येलो हो वो एपल ही है अगली पिक्चर में बुक से हैं और बुक किसी भी तरह की हो वह बुक ही कहलाएगी आगे डॉग से हैं और डॉग कोई भी हो वह डॉग ही कहलाएगा तो जो वर्ड्स एपल, बुक, डॉग ये वर्ड कॉमन वर्ड हैं जिनको हम किसी भी एपल या किसी भी बुक या किसी भी डॉग के लिए यूज कर सकते हैं तो ऐसे नेम जो कॉमन नेम है उन्हें हम common noun कहते हैं तो ये noun का सबसे पहला kind है जो common noun है तो बच्चों आपको common noun से रिलिटर्ड वीडियो कैसा लगा? अच्छा लगा? थैंक यू